हेलो दोस्तों दोस्तों youtube पर आप यदि वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको एक बहुत ही ज़रूरी एप्लीकेशन चाहिए होगी जिसका नाम है YT Studio. ठीक है, आप प्ले स्टोर से आप YT Studio डाउनलोड कीजिए। इसमें आप बहुत कुछ कर सकते हैं, जैसे कि आपका चैनल का थंबनेल बदलना, आपके चैनल में कितना ग्रोथ हो रहा है, कितने व्यूअर आ रहे हैं, कितने सब्सक्राइबर हो रहे हैं। आप एक एक वीडियो को भी एनालिसिस कर सकते हैं और उस हिसाब से आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपका आपका को आपको कैसे वीडियो बनाने चाहिए और कैसे नहीं बनाने चाहिए। तो चलिए देखते हैं इस एप्लीकेशन को। Knowledge is currency को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, आपको जब जब आप इस एप्लीकेशन में डाउनलोड करेंगे इसको तो आपको इसमें लॉगिन करने के लिए कहा जाएगा। तो आपको इसमें जो आपके चैनल की जीमेल आईडी है वो डाल देना है और पासवर्ड डाल देना है। उसके बाद आपको जो आपका लेटेस्ट वीडियो रहेगा वो सबसे ऊपर यहाँ पे बताएगा और उसके बाद धीरे धीरे नीचे का। तो देखते हैं इसमें आप क्या क्या कर सकते हैं। तो यहाँ जो ये ऊपर वाला एरो है यहाँ जाते हैं। तो इसमें दोस्तों देखिए, आपको पहला ऑप्शन है वीडियोस का, ये वीडियो, इसमें जाएंगे तो हमें क्या दिखा रहा है देखिए, लॉकडाउन में स्कूल, ये सब मतलब जितने आपका वीडियो के बारे में जो भी है वो सब दिखा रहा है, सारे वीडियो। तो इसमें आप यदि मोस्ट रिसेंट है तो इसको मोस्ट व्यूएड करेंगे तो ये देखिए आपका जो सबसे ज़्यादा जो वीडियो देखा गया है उसको इसने ऊपर दिखाया। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपके चैनल पे कौन सा वीडियो ज़्यादा चल रहा है। उसके बाद आप अपने प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं, आपने जितनी भी प्लेलिस्ट बनाई है। उसके बाद आप अपने चैनल पे जो भी कमेंट्स आए हैं उनको भी चेक कर सकते हैं और यहीं से दोस्तों आप रिप्लाई भी कर सकते हैं। उसके बाद कमेंट्स का हो गया। अब इसके बाद मेन पार्ट आता है एनालिटिक का। तो आप जब एनालिटिक्स में जाते हैं तो देखिए यहाँ पर क्या क्या चीज़ें आपको दिखाई जाती हैं। आपको यहाँ पर रियल टाइम व्यू दिखाया जाता है। रियल टाइम व्यू का मतलब होता है कि पिछले 48 घंटों में आपका चैनल कितने लोगों ने देखा। तो जैसे यहाँ पर 170 दिखा रहा है। फिर real time on last publish video, मतलब आपने जो पीछे कुछ जो वीडियो अभी अभी डाले हैं उस पर जो व्यूज़ आ रहे हैं 48 घंटे में जो आए हैं उसके बारे में भी बताएगा। तो इंडियन इसमें बता रहा है कि इंडियन आर्मी वाला वीडियो एक लोगों ने देखा है और ये सब मतलब कम लोगों ने देखा है। फिर आपको सबसे इसमें बेस्ट चीज़ है कि आपको दिखाता है वॉच टाइम, कि आपका वॉच टाइम पिछले अट्ठाईस अट्ठाईस घंटों अट्ठाईस दिनों में कितना मिनट हुआ है चैनल का। तो ये जैसे चार हज़ार वॉच टाइम है, तो आप इसको थोड़ा डिटेल में भी देख सकते हैं। तो ये देखिए चार हज़ार वॉच टाइम है, तो हम देख सकते हैं अट्ठाईस दिनों में आपको यहाँ पे पूरा ग्राफ भी बताता है। अब आप इसको चाहें तो पिछले एक साल में कितना है वो भी देख सकते हैं। ये जो लास्ट अट्ठाईस डे लिखा है इसको हम देखते हैं। इसमें आप देखिए तीन सौ पैंसठ दिन करेंगे तो ये पूरे तीन सौ पैंसठ दिन का बताएगा। आप इसमें यदि पिछले सात दिनों का करेंगे तो पिछले सात दिनों का बताएगा। तो इस तरीके से बहुत ही खूबसूरत तरीके से आप हर चीज़ इसमें एक एक महीने का भी देख सकते हैं। आप जून में, मा, मार्च में, तो हर महीने का आप अलग अलग देख सकते हैं। डेट के हिसाब आपको यहाँ पर दिखाएगा। इसके बाद है देखिए व्यूज़, तो आपके चैनल पे व्यूज़ कब आ रहे हैं, कितने आ रहे हैं, यहाँ भी आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। लाइफ टाइम आपको पैंसठ दिन में, नब्बे दिन में, सात दिन में, अड़तालीस घंटे में, साठ मिनट में, एक एक जो भी महीने का आपको देखना है सब देख सकते हैं आप यहाँ से। तो इसमें जैसे आपने नब्बे दिन कर दिया तो इस तरीके से यहाँ पर ग्राफ आ जाता है। उसके बाद है जैसे एवरेज व्यू ड्यूरेशन। अब देखिए कुछ कुछ काम की चीज़ें हैं उसको जानना ज़रूरी है। जैसे ये लिखा है एवरेज व्यू ड्यूरेशन, तो इसका मतलब हुआ कि एक व्यूअर जब आपके चैनल पर आता है, आपका वीडियो देखना चालू करता है, तो वो आ, कितने मिनट आपका वीडियो देखता है। जैसे आपके चैनल पर ज़्यादातर वीडियो दस मिनट के हैं और आपका एवरेज व्यू ड्यूरेशन दो मिनट है, तो इसका मतलब कोई भी व्यूअर आपके चैनल पर आता है तो वो लगभग दो मिनट के आसपास आपका वीडियो देखता है। तो आपको इसे बढ़ाने में मेहनत करना चाहिए। मतलब जैसे व्यूअर तो आ गया, youtube का काम है, उसने व्यूअर आपके चैनल पर भेज दिया, लेकिन अब आपको उसको रिटेन करना है, आपको उसको कितनी देर रखना है, उसके लिए भी आपको कोशिश करनी चाहिए। तो मैं आपको कैसे व्यूअर को रिटेन करना है उसके बारे में भी नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। आप सब्सक्राइबर भी देख सकते हैं कि कितने सब्सक्राइबर चेंज हुए हैं पिछले कुछ दिनों में। उसी तरह आप देखिए वॉच टाइम फ्रॉम सब्सक्राइबर, तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। कैसे कि देखिए आपका जो वॉच टाइम है, मतलब कितने मिनट आपका चैनल देखा गया, तो उसमें कितना टाइम सब्सक्राइब किए हुए लोगों ने देखा है और कितना टाइम सब्सक्राइब नहीं किया उन लोगों ने देखा है। तो जैसे इसमें 98% ऐसे लोग हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं दिए किया है और चैनल को देखा है। मतलब youtube ने आपके चैनल पर लोगों को भेजा है, लोगों ने वीडियोज़ भी देखे हैं पर उन्होंने सब्सक्राइब नहीं किए हैं। तो आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि लोग सब्सक्राइब करें। फिर लाइक वी एस डिसलाइक भी आप देख सकते हैं, तो इसमें तो सारे लाइक्स ही हैं, डिसलाइक हुआ नहीं है। इसके बाद है ये देखिए नीचे टॉप वीडियोज़। टॉप वीडियोज़ में आपको आपके चैनल पर जो भी सबसे ज़्यादा देखा गया वीडियो रहेगा उसको दिखाएगा। तो यहाँ देखिए इंडियन आर्मी वाला सबसे ऊपर दिखा रहा है, फिर बोया का माइक है उसको दूसरे नंबर पर। तो इस तरीके से आपको दिखाएगा।
तो यहाँ आपको बहुत सारी ऐसी जानकारियाँ मिल जाती हैं कि जो आपको नॉर्मली नहीं पता होती या उसके लिए आपको कंप्यूटर में देखना पड़ता है। तो आप मोबाइल में ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये रिवेन्यू का ऑप्शन आता है। तो रिवेन्यू में आप देख सकते हैं कि आपके चैनल पर कितना मतलब आपने कमाया है। तो जैसे आपका चैनल मोनेटाइज हुआ रहेगा तो यहाँ पर सारा कुछ ना कुछ मतलब आप जो भी कमाए रहेंगे वो पूरा दिखाएगा। तो रिवेन्यू तो आपको आएगा तो, तो पता चल जाएगा। इसके बाद है डिस्कवरी। तो जब आप डिस्कवरी में जाते हैं तो आपको एक ख़ास चीज़ दिखाई जाती है, इम्प्रेशन। ये है इम्प्रेशन। तो आपको इम्प्रेशन क्या है वो पता होना चाहिए। इम्प्रेशन दोस्तों ये होता है कि जैसे youtube में जो वीडियोज़ के थंबनेल दिखाए जाते हैं, मतलब youtube में हम youtube का चैनल खोलते हैं और हमें बहुत सारे ऐसे वीडियो सामने दिखाया जाता है, youtube बिना सर्च किए जो वीडियो दिखाता है, तो उस वीडियो में जैसे 10-15 थंबनेल दिखाए जाते हैं, उसमें से हम किसी एक वीडियो को देखते हैं। तो इम्प्रेशन ये बताता है कि आपको आपका जो youtube का जो आपका जो वीडियो है उसको youtube ने लोगों को कितनी बार दिखाया और उसमें से कितने लोगों ने उसको सब्सक्राइब मतलब उसको देखा। जैसे कि youtube ने आपका वीडियो 100 लोगों को रिकमेंड किया, उसमें से 10 लोगों ने आपका वीडियो क्लिक करके देखा, तो आपका जो इम्प्रेशन हुआ वो 10% हुआ। ठीक है, ये ये वाला देखिए, वो जो परसेंटेज दिखाता है ना, ये, ये वाला है ये ये जैसे यहाँ पे आपको ये सात परसेंट दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जैसे आपका जो चैनल है उसमें वो youtube ने 100 लोगों को जब आपका वीडियो रिकमेंड किया तो उसमें से सात लोगों ने आपका वीडियो देखा। तो ये नंबर मतलब पाँच से लेकर दस के बीच रहता है तो अच्छा खासा माना जाता है, लेकिन आपको कोशिश करनी चाहिए कि ये ज़्यादा से ज़्यादा हो। क्यों? क्योंकि जैसे youtube ने अपने वीडियो तो आपका मतलब आप ये नहीं कर सकते youtube हमारा वीडियो किसी को रिकमेंड नहीं करता है, आपका वीडियो रिकमेंड करता है, लेकिन जब वो सौ लोगों को वीडियो आपका रिकमेंड करता है तो मात्र दस या पंद्रह लोग उसको देखते हैं। तो ये आपकी गलती होगी कि आ, वीडियो कम देखा जा रहा है। तो आपका जो थंबनेल है वो अच्छा से अच्छा होना चाहिए। तो दो तीन चीज़ें हमने देखी कि आपका यदि थंबनेल अच्छा है तो लोग आपका वीडियो पर क्लिक करेंगे और आपका वीडियो देखेंगे। उसके बाद आपका वीडियो में कंटेंट अच्छा है तो कंटेंट अच्छा है तो वीडियो आपका वो कंटिन्यू देखा जाएगा। तो उसके लिए हम कहाँ चेक करते हैं कि आपका कोई कितने एवरेज ड्यूरेशन क्या है। तो एवरेज ड्यूरेशन हम कहाँ देख रहे थे, ये रहा, ये देखिए कि आपका एवरेज ड्यूरेशन ये मतलब ये दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं कि आपका मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपको क्लिक करें वीडियो पर, और एक बार जब क्लिक कर लेते हैं तो उसके बाद आपका वीडियो देर से देर तक वो देखें। तो डिस्कवरी में ये चीज़ें बताती हैं। फिर आपको बताता है कि ट्रैफिक का सोर्स क्या है जो आपके चैनल पर आ रहा है। तो सजेस्टेड वीडियो मतलब जो सजेशन में आपका जो वीडियो दिखाता है youtube, उस पर से बहुत सारे लोग आपका वीडियो देखते हैं। उसके बाद है ब्राउज फीचर, यानी लोग सर्च करते हैं वीडियो के लिए आपके मतलब कुछ भी कीवर्ड लिख के, जैसे ज्वाइन इंडियन आर्मी, आपका चैनल पे मान लीजिए गेम का कुछ चैनल है तो आपका Education का चैनल है, आप दसवीं क्लास को पढ़ाते हैं तो टेंथ क्लास मैथमेटिक्स, तो ऐसा सर्च मारा और आपका वीडियो आया, तो ये है। फिर एक्सटर्नल से मतलब आपने व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे यहाँ पे शेयर किया तो वो भी बताता है। अब आपने जो एक्सटर्नल है जैसे फेसबुक पर से कितने लोग आपके चैनल पे आए, गूगल सर्च में कितने लोग जाकर आए, तो ये भी बताता है। कौन से कीवर्ड है, कीवर्ड यानी कि कौन से टर्म जो youtube में सर्च किए जाते हैं और उसकी वजह से आपका वीडियो लोग देखते हैं। तो आर्मी ट्रेन, जैसे कोई आर्मी ट्रेन करके सर्च मारता है तो उसमें ये इस चैनल के वीडियो आते हैं, तो आ, आपका वीडियो मतलब आर्मी ट्रेन वर्ड से ज़्यादा देखा जा रहा है। तो इस तरीके से आपको ये अलग-अलग आपको ये दिखाता है। उसके बाद है जैसे इंडियन आर्मी जिंदाबाद, इंडियन आर्मी, जैसे मतलब ऐसा कोई लिख के या ऐसा कोई वीडियो देख रहा है तो उसके नीचे हमारा वीडियो बताता है। तो ये सारा जो टर्म है इससे आपको क्या अंदाज़ा लगता है कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो बनाना चाहिए, या फिर आपका जो वीडियो है उसमें मान लीजिए ये टर्म्स नहीं है तो आप उसमें उसके जो डिस्क्रिप्शन है, उसके टैग्स है, उसमें आपको डाल देना चाहिए। आप ऑडियंस के बारे में भी जान सकते हैं यहाँ से, तो ऑडियंस उसमें देख लेते हैं। तो ये देखिए ऑडियंस पे आते हैं, तो ऑडियंस में आपको जैसे आपको बताएगा कि कितने मेल देख रहे हैं आपके चैनल को, कितनी फीमेल आपके चैनल को देख रही हैं, कौन से एज ग्रुप के लोग आपके चैनल को देख रहे हैं, मतलब 24 साल से कम के बच्चे देख रहे हैं, 25 से 34 के देख रहे हैं, 35 से 44 के देख रहे हैं। तो इससे आपको पता चलता है कि मुझे कैसा कंटेंट बनाना चाहिए। आपको ये भी बताता है कि कौन सी कंट्री में आपका चैनल देखा जा रहा है, तो जैसे इसमें बता रहा है कि इंडिया में ये चैनल देखा जा रहा है। तो ये सारी चीज़ें भी मैटर करती हैं। तो इस तरीके से आप इस उसमें देख सकते हैं। तो इसमें दो तीन खास चीज़ें थी। एक था कि आपका जो एवरेज व्यू ड्यूरेशन है ये, इसका मतलब कि आपके चैनल पर आ, वो मतलब आपका जो ऑडियंस है वो आपके चैनल पर आ गई है, आपका वीडियो देख रहा है, तो वो आदमी आपका वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा देर तक देखे। और दूसरी चीज़ कि आ, ये आ, ये वाला Impression impression through click rate, तो ये भी अच्छा होना चाहिए, मतलब कि जितना कितने लोगों को उसने सजेस्ट किया youtube ने हमारे वीडियो को और उसमें से कितने लोगों ने देखा, तो ये सब सारी चीज़ें ज़रूरी हैं। तो ये तो हुआ कि आप पूरे चैनल का इस तरीके से एनालिसिस करते हैं। आप यदि चाहें तो आप किसी एक पर्टिकुलर वीडियो का भी एनालिसिस कर सकते हैं। उसके लिए आपको जैसे यहाँ पे वीडियो में जाना है, वीडियो में वीडियो में जाने के बाद आपका जो भी जैसे जो भी किसी एक वीडियो का आप करना चाहते हैं, तो मान लीजिए कि हमारे चैनल पर ये वाला वीडियो है इंडियन आर्मी वाला, तो इसकी एनालिसिस भी हम कर सकते हैं। और यहाँ से आप थंबनेल भी बदल सकते हैं। जैसे आप ये जो एडिट वाला बटन है यहाँ पर आप जाते हैं तो आप इस वीडियो की थंबनेल बदलना चाहें तो बदल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर एडिट थंबनेल का ऑप्शन आता है। यहाँ पर आप क्लिक करके इसका थंबनेल बदल सकते हैं। आप इसका टाइटल भी बदल सकते हैं, youtube में ऑटोमेटिक बदल जाएगा। आप इसमें कुछ डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं, यहीं से आपको youtube में जाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद है आप इसकी जो प्राइवेसी है उसको भी बदल सकते हैं। आप पब्लिक है कि क्या करना है, प्राइवेट करना है, वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप इस वीडियो को किस प्लेलिस्ट में रखना है और इसमें क्या-क्या टैग्स लगाने हैं वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप वीडियो का जो एडिटिंग होता है वो आप यहीं से कर सकते हैं। आप उसमें यदि एडवांस में जाएंगे तो एडवांस तो नहीं ही जाइए, इसमें मतलब कुछ कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं, नॉर्मल नॉर्मल करना ज़रूरी जो रहता है वही करते हैं। तो इस तरीके से अब आप देखिए एनालिटिक्स में आपको बताता है कि कितना वॉच टाइम है इसका, कितने लोग ने इसको देखा और आपने इस वीडियो से कितना कमाया, ये भी आपको बताता है। आप व्यू मोर में यदि जाते हैं, व्यू मोर में, तो आप क्या देखते हैं कि जो हमने जो पूरे चैनल का देखा वही चीज़ आप एक एक वीडियो का भी देख सकते हैं, same to same. Real time view है, ठीक है, वॉच टाइम है इस इस वीडियो का पर्टिकुलर, और इसका जो रिटेंशन पावर है, आपका ऑडियंस रिटेंशन है, ये देखिए ऑडियंस रिटेंशन, इसमें क्या दिखा रहा है कि ज़्यादातर लोग मतलब इस वीडियो को 40% देखते हैं। मतलब कि ये वीडियो मान लीजिए यदि 10 मिनट का है तो लोग 4 मिनट इसको देखते हैं और उसके बाद नहीं देखते हैं। तो ये आपका ऑडियंस रिटेंशन हो गया। तो आपको कोशिश करनी है कि आपका हर वीडियो पर रिटेंशन ज़्यादा से ज़्यादा हो। इसको देखते हैं, देखिए थोड़ा डिटेल में, ये देखिए मतलब शुरू में इतने लोग आए और उन्होंने वीडियो देखना चालू किया और वीडियो देखने वाले घटते गए, घटते गए, घटते घटते लास्ट में इतने लोग हैं, मतलब 25% लोग हैं जो उन्होंने वीडियो को पूरा देखा। तो इस तरीके से आप अपने वीडियो में ऐसा देख सकते हैं कि आपको वीडियो मतलब लास्ट तक कितने परसेंट लोग देखते हैं, जैसे 25 परसेंट लोग आपके वीडियो को एंड तक देखते हैं, तो ये आपको पता चल जाता है। बस यही थोड़ी सारी चीज़ें हैं। इसमें भी देखिए इम्प्रेशन क्लिक थ्रू रेट सात परसेंट है, यानी मतलब सौ लोगों को दिखाया गया, उसमें से सात लोगों ने इस वीडियो पर क्लिक किया और आपने वीडियो को देखा। तो इस तरीके से आप इस ऐप को यूज़ करके आप मतलब बहुत ही अच्छा अपने चैनल के बारे में बहुत अच्छे तरीके से जान सकते हैं। थैंक यू, जय हिंद।